Hello students, welcome to our YouTube channel. Students, हम सभी जानते हैं कि आज भी S S C M T S दो हज़ार सत्रह का जो टायर वन का EXAM अभी चल रहा है, तो वो आज के दिन भी फोर्थ अक्टूबर को हुआ है। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वो सारे GK क्वेश्चंस जो कि आज के दिन फोर्थ अक्टूबर को पूछे गए थे S S C M T S exam में। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे, बहुत सारे मैंने कमेंट्स में पढ़े कि रिक्वेस्ट आ रहे थे कि आप जो क्वेश्चंस देते हैं वो वो जो फॉर्मेट होता है, वो टेक्स्ट जो होता है वो हिंदी में रखिए ताकि समझने में और आसानी हो। तो वैसे तो मैं हिंदी में ही एक्सप्लेन करता था, फिर भी लोगों के स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट पे मैंने आज टेक्स्ट भी हिंदी में कर दिया है। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरुआत करते हैं, देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन जो GK के आज आए थे, आज पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन जो हम यहाँ देख सकते हैं वो है घटते क्रम में स्थैतिक घर्षण, घर्षण फिसलने मतलब फिसलन घर्षण जो होता है और रोलिंग रोलिंग घर्षण में व्यवस्थित करें। मतलब इसमें क्या करना था कि घटते क्रम डिसेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना था स्लाइडिंग फ्रिक्शन को, स्टैटिक फ्रिक्शन को और रोलिंग फ्रिक्शन को। तो मैं बता दूं इसका आंसर जो होगा, सबसे पहले स्थैतिक घर्षण जो होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन, वो सबसे पहले होगा, सबसे बड़ा होता है, सबसे ज्यादा होता है स्टैटिक फ्रिक्शन जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पे होता है, और जब टेंस टू मूव मतलब जब मूव करने वाला होता है उसी मोमेंट पे, करने से पहले और जब करने वाला होता है आखिरी मोमेंट पे जो फ्रिक्शन लगता है उसे स्टैटिक फ्रिक्शन बोलते हैं। फिर उसके बाद जो आता है उसे स्लाइडिंग फ्रिक्शन बोलते हैं, वो सेकंड नंबर पे आएगा, और रोलिंग घर्षण, रोलिंग फ्रिक्शन जो है वो थर्ड नंबर पे आएगा। फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो अगला क्वेश्चन आया था किस देश में फीफा फुटबॉल विश्व कप दो हज़ार अठारह आयोजित किया जाएगा। मतलब आपसे पूछा गया था कि दो हज़ार अठारह वर्ष दो हज़ार अठारह में फीफा फुटबॉल विश्व कप जो है वो किस देश में आयोजित किया जाएगा। तो इसका उत्तर जो होगा वो होगा रसिया। जी हाँ, रूस जो है उसी में दो हज़ार अठारह को फुटबॉल विश्व कप आयोजित किया जाएगा। तो मैं आप लोगों को एक और एक्स्ट्रा नॉलेज के तौर पे एक और बात बता दूं कि दो हज़ार बाईस में जो है ये फुटबॉल विश्व कप, फीफा फुटबॉल विश्व कप वो कतार में आयोजित होने वाला है। जी हाँ, देखिए अभी दो हज़ार अठारह में आज पूछा गया था कि दो हज़ार अठारह में कहाँ आयोजित किया जा रहा है। हो सकता है कभी आपसे आगे कि किसी भी दिन के शिफ्ट में पूछा जाए कि दो हज़ार बाईस में कहाँ आयोजित हो रहा है, तो उसका उत्तर जो होगा वो कतार होगा, तो इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आया था कि भारतीय संविधान के भाग चार में उल्लेखित मूलभूत कर्तव्यों की संख्या में फंडामेंटल ड्यूटीज जो होते हैं भाग फोर में कितने हैं, तो इसका उत्तर ग्यारह होगा। तो इक्यावन A fifty one A article के अंदर भाग फोर में, कॉन्स्टिट्यूशन के भाग फोर में ये ग्यारह जो फंडामेंटल ड्यूटीज मूलभूत कर्तव्य हैं उन्हें मेंशन किया गया है उसमें है, तो इसे ध्यान रखिएगा, इसका उत्तर जो होगा ग्यारह होगा। फिर अगला क्वेश्चन आया था कि किस साल रॉलेट का कार्य पारित किया गया था। तो इसमें आपसे पूछा गया था कि रॉलेट एक्ट काफी फेमस, जो ब्रिटिश द्वारा ये काफी फेमस एक्ट है हिस्ट्री का, अगर आपको बेसिक नॉलेज होगा तो आपने टेंथ में या नाइन्थ में ये पढ़ा होगा कि रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में जो कि पारित किया गया था वो एक ब्रिटिश जो साम्राज्य थे उसका जुर्म जो था उसमें से सबसे आ, मतलब एक कह सकते हैं फेमस जुर्म था ये। तो इसके बारे में देखते हैं, हमारे पास और भी हम आपको क्या नॉलेज दे सकते हैं, तो चलिए उस पर और ध्यान देते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि रॉलेट एक्ट जो है वो उन्नीस सौ उन्नीस में पारित किया गया था। फिर इसके बारे में यहाँ आप इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि इसमें रॉलेट एक्ट था क्या। तो रॉलेट एक्ट जो था तो वो एक ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा मतलब बिना कोई बिल पास किए हुए पार्लियामेंट में, बिना किसी और के इंडियंस जो नेता थे लीडर्स उनके बिना सहमति के ये लॉ पास कर दिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट जो अंग्रेज अंग्रेजी साम्राज्य जो थी उसके द्वारा। और इसमें उन्होंने जो प्रोटेस्टर थे जो कि विरोधी थे उनके ब्रिटिश साम्राज्य के, उनके खिलाफ बिना कोई ट्रायल के बिना कोई वारंट के दो साल तक उन्हें सजा सुनाने की प्रक्रिया को यहाँ पे मानित कर दिया गया था। बिना किसी ट्रायल के वो दो साल तक किसी भी विरोधी जो विरोध करते थे ब्रिटिश साम्राज्य का उन्हें सजा दे सकते थे। तो ये काफी क्रूरता भरा कह सकते हैं आप लॉ, ये एक्ट पास किया गया था। और इसमें जो मेन रीजन्स थे तो पंजाब थे जो कि इंडियन वर्ल्ड वार वन के मोस्ट मतलब वेटरन्स में से एक थे, तो इनके द्वारा यहाँ पे पंजाब में काफी वायलेंस हुआ था इसके खिलाफ। तो इसके बारे में मैंने आपको ये इतना नॉलेज काफी है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ा। जो अगला क्वेश्चन जो आया था वो था जी एन पी का पूरा रूप क्या है, मतलब फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था जी एन पी का। तो जी एन पी का फुल फॉर्म मैं आपको बता दूं वो होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट होता क्या है ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो ग्रॉस नेशनल जो G N P gross national gross national, तो इसमें वो एक मेजर है कि साल में कितना फिनिश्ड गुड जो है वो ट्रांसपोर्ट हुआ है, कितना जो है प्रोडक्शन हुआ है और कितना ट्रांसपोर्टेशन हुआ है। तो इससे रिलेटेड है G N P, economics part में ये आता है। फिर अगला क्वेश्चन जो आया था एक कि A S C I I का पूरा रूप क्या है? तो A S C I I का फुल फॉर्म आप लोगों से पूछा गया था। तो इसका फुल फॉर्म जो होगा वो होगा American Standard Code for Information Interchange. ध्यान दीजिएगा, मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, नहीं होता है तो एक जगह आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो इसका जो फुल फॉर्म है वो है American Standard Code for Information Interchange. तो इसमें ये उन ये जो कोड्स होते हैं, इसके अंदर जो कोड्स आते हैं, जो जिस कोड की मैंने यहाँ चर्चा की, तो वो कोड जो है वो कंप्यूटर और दूसरे डिवाइस को जो है रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि टेक्स्ट का यूज करते हैं। जितने भी डिवाइस टेक्स्ट का यूज करते हैं, जैसे ये पी सी जो है कंप्यूटर है, तो ये भी टेक्स्ट आप यहाँ देख सकते हैं। तो इन सबको डिनोट करने के लिए एक कोड जो बनाया गया है इसके, वो A S C I I के अंतर्गत आता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले स्लाइड की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि और कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। तो ए सी का आविष्कार किसने किया? एक क्वेश्चन ये भी आया था कि ए सी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है। तो इसका उत्तर जो होगा वो मैं आप लोगों को बता दूं कि ए सी का आविष्कार यहाँ आप देख सकते हैं Willis H H Carrier, Willis H Carrier जो थे उन्होंने ही ए सी का आविष्कार किया था। तो आप यहाँ पे उनकी इमेज देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो आया था वो था बिल को कौन पास करता है, बिल जो है वो किसके द्वारा पास किया जाता है। ऑप्शंस थे राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा और लोकसभा दोनों। तो इसका उत्तर जो होगा वो होगा राज्यसभा और लोकसभा दोनों। तो मैं आपको बता दूं कि कोई बिल जो बनता है वो पहले लोकसभा और राज्यसभा से पास होता है और फिर जो मेजोरिटी उसे मिलती है तो उसके बाद वो प्रेसिडेंट के पास जाता है और जब प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देते हैं तो वो बिल जो है वो एक लॉ के रूप में बन जाता है, एक लॉ बन जाता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका उत्तर जो होगा वो राज्यसभा और लोकसभा दोनों होगा। यहाँ एक प्रेसिडेंट का ऑप्शन रहता तो वो भी आंसर में होता। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो अगला क्वेश्चन आया था म्यांमार में दो सौ पचास किलोमीटर सड़क का निर्माण किसने किया था। तो इसमें पूछा गया था आपसे कि म्यांमार में जो दो सौ पचास किलोमीटर सड़क का निर्माण हुआ अभी हाल ही में, कुछ साल हुए हैं, तो वो किसके द्वारा किया गया था। फिर अगला क्वेश्चन जो आया था वो था धातु कर्म प्रक्रिया क्या है, जिसे आप मेटालर्जी भी कहते हैं, धातु कर्म प्रक्रिया। तो मेटालर्जी एक ये प्रोसेस, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आप जो धरती में पाए जाते हैं ओर्स जो मेटल के पाए जाते हैं उनसे जो एक ओर को एक्सट्रैक्ट करने का ये एक प्रोसेस है। जो अर्थ क्रस्ट में जितने भी ओर के रूप में मेटल्स पाए जाते हैं तो ओर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए इस प्रोसेस का यूज किया जाता है और ये इकोनॉमिकली जहाँ फायदा होता है वहीं यूज किया जाता है इसे, ताकि इससे जो है वो एलॉय बनाए जा सकते हैं। एलॉय क्या होता है तो मैं आपको बता दूं, हालांकि आपने टेंथ में हो सकता है पढ़ा हो, जो मेटल्स और नॉन मेटल्स कभी कभी उन लोग का उन सब का जो मिक्सचर होता है उन्हें एलॉय कहते हैं।
तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आया था सी ओ यू और ओ ओ एल, अच्छा को संतुलित करने वाली प्रक्रिया क्या है। तो इसमें आपसे सी ओ एक्चुअली इसमें आपसे जो पूछा गया था वो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन को संतुलित करने वाली प्रक्रिया पूछा गया था। तो इसमें हिंदी ट्रांसलेट करने में ये कुछ और यहाँ पे आ गया है। तो चलिए मैंने बता दिया आपको कि सी ओ टू और ओ टू को संतुलित करने वाला, बैलेंस करने की प्रक्रिया पूछा गया था। फिर एक क्वेश्चन जो आया था वो था उत्सर्जन का क्या मतलब है। तो इसमें आपसे पूछा गया था कि एक्सक्रीशन, उत्सर्जन जिसे अंग्रेजी में एक्सक्रीशन बोलते हैं, उसका क्या मतलब है। तो एक्सक्रीशन आप लोग जानते होंगे, आप लोग भी सारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो एक्सक्रीट करते हैं। शरीर में जितने भी वेस्ट मटेरियल होते हैं उसे निकालने का एक प्रोसेस होता है। तो या आप पसीने से निकाले या फिर आप जो एक्सक्रीशन जो ऐसे बायोलॉजिकल वे है उससे आप एक्सक्रीट करें, तो वो जो प्रोसेस होता है वो एक्सक्रीशन के अंदर आता है। वेस्ट मटेरियल निकालने का, एलिमिनेट करने का शरीर से ये एक प्रोसेस है। फिर अल्पाना लोक नृत्य जो है वो किससे संबंधित है, किस स्टेट से, तो इसके बारे में आपको बता दूं, अल्पाना लोक नृत्य जो है वो बंगाल का काफी फेमस फोक डांस है, फोल्क डांस जो लोक नृत्य जिसे कहते हैं, काफी फेमस लोक नृत्य है वहाँ का प्रसिद्ध। और एक टाइप का ये आर्ट भी है, आर्ट और कल्चर के अंतर्गत ये एक आता है, जो पेंटिंग वेंटिंग होती है तो वो भी आता है। और इसमें पेंटिंग जो किया जाता है उसमें जो राइस का, चावल का जो पाउडर होता है वो पेंट के रूप में होता है, कलर के रूप में। और फिर हाथी से, उंगली से, मतलब उंगली को ब्रश की ओर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और उंगली से ही पेंटिंग की जाती है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले स्लाइड अगला स्लाइड देखते हैं और देखते हैं और कौन कौन क्वेश्चन जो क्वेश्चन आए थे। तो पहला एक जो यहाँ क्वेश्चन हम देख सकते हैं वो है पूर्व केंद्रीय मंत्री, किस पूर्व केंद्रीय मंत्री को बढ़ती सूर्य पुरस्कार का आदेश दिया गया, मतलब आदेश मिला है, आदेश दिया गया है कि इन्हें मिलेगा यह पुरस्कार। तो मैं बता दूं कि बढ़ती सूर्य पुरस्कार जो है वो जापान का काफी फेमस है, कह सकते हैं आप सबसे फेमस पुरस्कार जो है वो है। तो यहाँ पूछा गया किस यूनियन मिनिस्टर को वो अवार्ड मिला था, तो इसका उत्तर जो होगा वो होगा अश्वनी कुमार। जी हाँ, अश्वनी कुमार को ही आदेश दिया गया है कि अश्वनी कुमार को ये अवार्ड मिलेगा, जापान का सबसे ऑनर वाला अवार्ड जो होता है। फिर अगला क्वेश्चन आया था कि भाप इंजन में गर्मी ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदला जाता है। तो इसमें आपसे पूछा गया था कि भाप इंजन जो है तो उसमें गर्मी जो सौर ऊर्जा जो होती है, हीट एनर्जी, सौर ऊर्जा या नहीं कहेंगे वो सोलर एनर्जी हो गई, हीट एनर्जी जो होती है उसे किस रूप में बदला जाता है। तो इसका उत्तर होगा मैकेनिकल एनर्जी। जी हाँ, मैकेनिकल एनर्जी में हीट एनर्जी को बदला जाता है और मैकेनिकल एनर्जी से ही इंजन से जितने भी वर्क होते हैं सब में मैकेनिकल एनर्जी का ही रोल होता है। फिर अगला जो क्वेश्चन आया था वो था Alice adventures Alice adventures in Wonderland जो नॉवेल है उसका लेखक कौन है। तो इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा।
तो आप यहाँ देख सकते हैं कि एलाइस एडवेंचर्स इन वंडरलैंड जो है वो लेविस कैरोल, यहाँ आप लेविस कैरोल का नाम देख सकते हैं। तो लेविस कैरोल जो थी उनके द्वारा ये नॉवेल जो है लिखा गया था। तो मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि बहुत ही इंटरेस्टिंग नॉवेल है, मैंने खुद पढ़ा है इसे, तो काफ़ी फेमस नॉवेल, काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉवेल है। और आपके पास भी खाली समय रहता है तो जैसे EXAM अभी ख़त्म होंगे तो खाली समय अगर आपके पास है तो उनमें आप बुक्स का सहारा ले सकते हैं। तो ऐसे नॉवेल्स जो है काफ़ी हेल्प करते हैं माइंड रिलीफ करने में। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है शीतकालीन संक्रांति माह कब है? तो इसका उत्तर जो होगा वो होगा इक्कीस दिसंबर। दिसंबर में, मतलब जो दिसंबर होता है उसमें ही ये मनाया जाता है शीतकालीन संक्रांति माह। तो भारतीय समय अनुसार मैं आपको बता दूं कि जो बृहस्पतिवार का दिन होगा इक्कीस दिसंबर को, उस दिन ये मनाया जाएगा, शुरू शुरुआत होगा उस दिन से इस माह का, शीतकालीन संक्रांति माह का। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो अगला क्वेश्चन एक जो है वो ऑथर, और जैसे एक क्वेश्चन नॉवेल का ऑथर आया था वैसे ही एक बुक्स और राइटर से आए थे क्वेश्चन। फिर एक उदय योजना से एक क्वेश्चन था। तो मैंने आपको पहले ही बोला है कि जितने भी अभी योजना जो लॉन्च हुए हैं नए नए, और जितने प्रधानमंत्री के, खासकर प्रधानमंत्री ने जिन जिन योजनाओं को लॉन्च किया उसे जरूर आप देख लें, क्योंकि उनसे जो है रेगुलर मैंने देखा है क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो आज जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उन्हें हमने डिस्कस किया, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यहाँ नीचे आप सब्सक्राइब करें और और यहाँ अगर आपको सब्सक्राइब करना हो तो यहाँ पे स्क्रीन पे एक ये मिकी माउस टाइप का एक निशान देख सकते हैं, कार्टून टाइप का, तो उस पर भी क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर भी करें और हमारे चैनल से अपडेटेड रहें। यहाँ एक नोटिफिकेशन का बेल होगा नीचे, उस पर जरूर क्लिक कर ले ताकि हम जो आगे वीडियोज अपलोड करते रहें आप लोगों के आप लोगों को गाइड करते रहें, तो उससे आप अपडेटेड रहें। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।